फ्रेंड्स, मेरे channel easy way of learning में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे वर्कशीट नंबर 52 हमारी English की। Read the extract from the chapter my childhood and the answer the following that follow. यानी क्वेश्चन में आंसर देने, क्वेश्चन क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। तो कौन चैप्टर हमारा? My childhood. Childhood किसका? Doctor A P J Abdul Kalam का। चलिए पढ़ते हैं। Every child is born with some inherited characteristics. हर कोई बच्चा क्या होता है, उसके पास कुछ इनहेरिटेड अपने माँ बाप से मिले हुए कुछ संस्कार, कुछ कैरेक्टर्स, कुछ गुण होते हैं। Into a specific socio economic and emotional environment and train in certain way by figure of authority. और ये इसके कौन कौन से स्पेसिफिक सोशियो इकोनॉमिक यानी कि जो हमारा सामाजिक है उसके हिसाब से, इमोशनल एनवायरनमेंट के हिसाब से, और कुछ फिगर ऑफ अथॉरिटी, कुछ नंबर के जो एक अथॉरिटीज़ होती है, कुछ संस्थान होते हैं, उसके हिसाब से किसी किसी को गुण मिलते हैं और कोई उसी तरीके से लोग ट्रेन होते हैं। I inherited honesty and self discipline from my father. मुझे अपने पिता से ऑनेस्टी और सेल्फ डिसिप्लिन मिला। From my mother I inherited faith in goodness and the deep kindness. और मैं अपनी माता से मैंने क्या सीखा? गुडनेस और अच्छाई और डीप काइंडनेस यानी कि दयालुता मैंने सीखी। So did my three brothers and sister. और मेरे तीन भाई बहनों ने भी वही सब सीखा। I had three close friends in my childhood, Ramanatha Shastri. मेरे पास तीन दोस्त थे मेरे बचपन में। पहला था रामानंद शास्त्री, अरविंदन एंड शिव प्रकाश, तीन इसके दोस्त थे। All these boy were from orthodox Hindu Brahmin family. तीनों ही कौन से है? ऑर्थोडॉक्स यानी कि जो कट्टर हिंदू होते हैं ना, उस फैमिली से हैं। As children none of us ever felt any difference among ourselves because of our religious difference and the upbringing. हम लोगों ने कभी भी अपने जो रिलीजियस जो डिफरेंस है उसके हिसाब से कभी भी हमने आपको एक दूसरे से अलग नहीं समझा। हम लोग क्या समझते कि हम लोग एक ही जैसे हैं। In fact Rama Ramananda Shastri was the son of Pakshi Lakshmana Shastri, highest priest of Rameswaram temple. और जो जबकि क्या था, जो रामानंद शास्त्री था वो पक्षी लक्ष्मण शास्त्री जो था उसका जो बहुत बड़ा क्या था, प्रीस्ट था, वहाँ का पंडित था, उसका बेटा था रामेश्वरम मंदिर का। फिर भी हम लोगों को कोई डिफरेंस था। मैं मुसलमान था लेकिन वो हिंदू थे, पूरे कट्टर ब्राह्मण हिंदू थे, फिर भी हम दोनों हम लोग जो थे अच्छे से दोस्त से बनकर रहते थे। Later he took over the priesthood as the of the Rameswaram temple from his father. बाद में क्या किया रामानंद शास्त्री ने, वो भी खुद पंडित बन गए, जैसे उसके पिता काम करते थे वैसे वो भी काम करने लगा। Arvindanam went to the business of arranging transport for visiting pilgrims. Arvindan जो था, जो यात्री घूमने के लिए आते थे, दर्शन करने वाले यात्री, उनके लिए वो उसके अरेंजिंग, ट्रांसपोर्ट अरेंजिंग सिस्टम में वो बिजनेस में लग गया। Shiv Prakashan became a catering contractor of the Southern Railway. और जो शिव प्रकाशन था वो साउदर्न रेलवे में कैटरिंग का कॉन्ट्रैक्टर बन गया। ठीक है, तो सबने क्या किया, अलग अलग काम ले लिया। चलिए पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं। The boy had dash friendship. जो लड़के थे उनकी फ्रेंडशिप कैसी थी? कैजुअल थी, ट्रेजर थी, डिस्टेंस थी या वन साइडेड थी? तो इसका आंसर क्या होगा? आप क्या लगाएंगे? मैं तो ट्रेजर लगाऊंगी, क्योंकि इन सभी की दोस्ती क्या थी, बहुत ही अच्छी थी। दूसरा क्वेश्चन है, what is the central idea of the given above extract. जो ऊपर दिया गया है उसके, उससे आपको क्या आइडिया मिलता है? पहला है everything depend on upbringing, upbringing यानी ये सब कुछ डिपेंड करता है कि क्या <coughs> क्या हो रहा है क्या नहीं। सेकेंड है discipline is the bridge between the goals and the accomplished. Discipline he bridge होता है गोल्स और अकॉम्प्लिश्ड, यानी कि काम और जो गोल्स है उसके बीच का जो डिसिप्लिन है वो उसका ब्रिज है। क्या ये बात है? Many people will walk in and out of your life but only true friends will leave footprints in your heart. बहुत सारे लोग आपकी ज़िंदगी में आते जाते रहते हैं, लेकिन कुछ दोस्त ही आपके ज़िंदगी में छाप छोड़ के जाते हैं। क्या ये है इसका मतलब? या फिर the mystical bond of brotherhood make all man brother, या फिर जो मिस्टिकल बॉन्ड है ब्रदरहुड का वही सभी लोगों को भाईचारे में जोड़ता है। तो आप कौन सा आंसर लगाएंगे इसमें? मेरे हिसाब से तो इसका आंसर डी होना, सॉरी सॉरी ये सी, सी होना चाहिए। ठीक है, ये वाला the mystical bond of the brotherhood makes all man brothers. इसमें क्या भाईचारे को दिखाया गया है कि जैसे तीनों जो है क्या ब्राह्मण फैमिली के हैं, फिर भी वो एक मुसलमान के साथ कितना हंस बोल के खेल कूद रहे हैं और वो सब क्या है एकदम पक्के दोस्त हैं। इसे देखते हैं the extract use the phrases, जो एक्सट्रैक्ट यूज किए गए figures of authority, which of the following expression is incorrect with the respect of the word figure. Figure को वर्ड लेकर जो कौन सा वर्ड जो है इसमें इनकरेक्ट है, साइन, शेप, मिसप्रिंट या नंबर्स, मिस इंटरप्रेट या फिर नंबर्स। ठीक है, तो आखिर कौन से जो वर्ड्स हैं वो आपको इसमें गलत लग रहा है, कौन सा एक्सप्रेशन जो है गलत दिया गया है, तो आप क्या लगाएंगे वर्ड? साइन, शेप, फिगर तो साइन भी होता है, फिगर तो शेप भी होता है, फिगर तो नंबर्स भी होता है, क्या मिसप्रिंट भी होता है? हम्म, लेकिन यहाँ पर किस वर्ड को लेकर गलत बताया गया है, तो यहाँ पर जो है मिसप्रिंट इंटरप्रेट जो है वो गलत है। ठीक है, तो ऑप्शन ये आपका सी वाला, ठीक है, यहाँ पे ये जो सी है ना, हम्म, ये जो सी है उसको। चलिए फोर्थ है, choose the option the list of the set of this statement that are true according to given extract. जो एक्सट्रैक्ट ऊपर दिया गया उसके अकॉर्डिंग ये ट्रू है। तो पहला है he inherited faith in goodness from his mother, उसने अपनी माँ से गुडनेस सीखी थी, इनहेरिटेंट हुई थी। His sister inherited honesty from her mother, और उसकी सिस्टर ने इनहेरिटी, मतलब इनहेरिटेड हुए थे, ऑनेस्टी उसकी माँ से मिली थी। He and his sibling inherited no quality from their parents, उन्हें अपने माता पिता से कोई भी गुण नहीं मिले थे। और fourth, his brother inherited self discipline from his father, और चौथा क्या है, या फिर उसके जो भाई है उसने अपने पिता से सेल्फ डिसिप्लिन सीखा था। तो आप इसका आंसर हमने पढ़ा है, तो इसका आंसर होगा, इसका एक पहला तो फर्स्ट वाला सही है और लास्ट फोर्थ वाला सही है, ठीक है। तो इसका आंसर है सी। ओके, फिफ्थ आपको दिया pick the option that correctly classify fact as the F and the opinion O of the students below. कुछ फैक्ट और कुछ ओपिनियन। फैक्ट यानी कि जो इस स्टोरी में आपको फैक्ट सच में पता चल रहे हैं, और ओपिनियन जो वो विचार दे रहे हैं, ठीक है। तो आपको इसमें बताना है। पहला है childrens could have chosen some different profession isn't it. जो इसमें बच्चे हैं उन्होंने डिफरेंट डिफरेंट प्रोफेशन चुने हैं, हाँ जी चुने हैं, तो ये क्या है, फैक्ट है आपका। The children never felt there they were different from each other, वो जो बच्चे थे उन्हें एक दूसरे से बिल्कुल नहीं लगता कि वो अलग हैं, उन्हें लगता था कि हम सब एक ही जैसे हैं। तो ये भी मेरे हिसाब से फैक्ट ही है। थर्ड जो है I think it was a well knit social bond which make the difference. इसमें थिंकिंग सोच रहे हो, ओपिनियन कुछ दे रहा है, ठीक है, कि मैं सोचता हूँ कि कुछ सोशल बॉन्ड होता है जो कि डिफरेंस को कम करता है, या फिर कुछ सोशल बॉन्ड होता है जो कि डिफरेंस को बनाता है। और फोर्थ है well it is the reason India has unity in the diversity, और इसी कारण क्या है जो इंडिया है उसकी यूनि जो डाइवर्सिटी में वो यूनिटी है, यानी कि सब अलग होते हुए भी वो क्या है एक साथ जुड़ी हुई है। तो ये भी सही है। हम्म, तो मेरे हिसाब से इस स्टोरी में दो चीज़ फैक्ट है, एक तो फर्स्ट वाला और एक सेकंड वाला, और ये दोनों जो है ओपिनियन दे रहा है और कुछ बताने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। हम्म, तो इसमें मतलब थोड़ा सा तो डिफिकल्ट हो रहा है, बट मैं ये लगा रही हूँ, तो मेरे हिसाब से ये सही है। ओके, ये फर्स्ट वाला, ठीक है। फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा वीडियो कंप्लीट होता है। आई होप आपको वीडियो पसंद आए, उसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.